अगर आप एक यूटूब रहां तो आपने कॉपिराइट क्लेम के बारे में जुरूर सुनाओगा हाँ उसी के रिलेटेडे की यूटूब स्टूडियो में एक नई अपडेट आई है यूटूब की जो के सिर्फ उन क्रियेटर्स के लिए जो सिर्फ मुबाइल पे वीडियो बनाते हैं उनके लिए बहुत शांदार एक यूटूब स्टूडियो के अपडेट आई है तो इस वीडियो में मैं आपको वही अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ और उसे कैसे आप देख सकते हैं उसके बारे में बताने वाला हूँ तो हमारी वीडियो को पूरा ज पहले के YouTube studio में हम नहीं देख सकते कि ते copyright आया हुआ है कि नहीं हमारे mobile app होती है जो YouTube से link होती है न उसके लिए हमें Chrome browser में जाके analytics में जाके channel content में जाके copyright claim को check करना पड़ता था जो के चोटे जो mobile होते हैं उन पर कई बार नहीं वो चलता तो यह इस update में YouTube ने क्या किया कि यूट्यूब स्टूडियो में वही अपडेट आपको analysis में दिखाई देगी और उसे आप remove कर सकते हैं मैं आपको screen recording के जरीर दिखाता हूँ जैसे मैंने जैसे मैं यह अपना YouTube स्टूडियो में open कर लेता हूँ अब हमें कोई भी जैसे वीडियो कोई भी open कर लें जैसे मैं यही वीडियो open कर ला हूँ यहाँ पे visibility के नीचे restriction लिखा हुआ मेरे यहाँ पे none आ रहा है अगर आपकी वीडियो पर कोई भी copyright claim होगा तो यहाँ पे आपको शोगा अगर आपके copyright claim नहीं होगा आपकी वीडियो पर तो वहाँ पर जैसे यह नन लिखा हुए वैसे ही नन आपको दिखाई देगा और आपको चेंता करने के कोई जरूरत नहीं अगर copyright claim होगा तो आप simply उसे देखकर अपनी वीडियो को चेक करके simple YouTube studio app में आप उ I promise that you'll never be lonely, be the fam, that's what they call me